ये क्वेश्चन जन्म जन्मांतर से, I mean जब से CTET है तब से बहुत बार पूछा जा चुका है। भाषा यादृच्छिक है, इसका क्या मतलब है या इससे क्या तात्पर्य है, ये पूछा है। पहला ऑप्शन है भाषा पहले से निर्धारित सिद्धांतों का पालन करती है, यानी कुछ रूल्स होते हैं जिनको फॉलो करती है लैंग्वेज। चलो होते हैं रूल्स, लेकिन वो तो भाई सिद्धांतों के अनुसार चलती है, नियम के अनुसार चलती है, उसमें आ गया यादृच्छिक है, इसका मतलब तो यहाँ पे नहीं लग रहा। सेकंड ऑप्शन है भाषा के शब्दों और उनके अर्थों के बीच अंतर्निहित संबंध है, यानी कोई इनहेरेंट रिलेशन है कि कोई शब्द क्यों है, यानी इस पेन को पेन क्यों कहते हैं, इसके बीच में कोई संबंध है? नहीं, अंतर्निहित संबंध नहीं होता है। इसका जस्ट ऑपोजिट ही यादृच्छिक कहलाता है। स्वतंत्र है, स्वच्छंद है भाषा अगर मैं कहूं। शब्दों और उनके अर्थों के बीच संबंध किसी ठोस कारण और कारण पर आधारित है, ना कि बस यूं ही, बस यूं ही है, कोई ठोस कारण नहीं है। शब्दों और चीजों के बीच में जो मीनिंग है उसका कोई मतलब नहीं है। इस मन किया पेन कह दिया, टेन कह देते तो टेन हो जाता है। कोई खास संबंध है, सच ठोस संबंध नहीं होता कि इस ग्लास को ग्लास क्यों कहते हैं, कोई मतलब नहीं है, बना दिया बस बात खत्म। ठीक, फिर आते हैं नेक्स्ट, फोर्थ है भाषा के शब्दों और उनके अर्थों के बीच किसी प्रकार का अंतर्निहित संबंध नहीं है। ये बात एकदम सही है कि जो शब्द हैं और जो अर्थ हैं कोई इनहेरेंट मीनिंग नहीं है, कोई अंतर्निहित। ये मैं इंग्लिश में क्यों बता रही हूं, क्योंकि पेपर में ट्रांसलेटेड ही मिलेगा, संस्कृत में भी यही क्वेश्चन होगा, बस संस्कृत में हो जाएगा वो। ठीक, तो भाषा जो भी आपने ली है दोनों भाषाओं में सेम ही क्वेश्चन आ रहे हैं पिछले कई बार से। ऐसा कोई रूल नहीं है कि हमेशा ही आएंगे, बट पिछले कई बार से आ रहे हैं। ठीक, जब से पेपर ऑनलाइन हुआ। तो भाषा के शब्दों और उनके अर्थों के बीच किसी प्रकार का अंतर्निहित संबंध नहीं है, ये बात एकदम सत्य है कि कोई इनहेरेंट मीनिंग नहीं होता। इस पेन को पेन क्यों कहते हैं, टेन कह देते तो टेन हो जाता, यानी कोई इनहेरेंट मीनिंग कुछ होता नहीं है, इसलिए लैंग्वेज आर्बिट्रेरी है, स्वच्छंद है, यादृच्छिक है अगर हम कहें तो, है ना। क्लियर है बात? बहुत बढ़िया। तो सिद्धांतों का पालन करती है, हाँ करती है, लेकिन वो फिर अलग भाषा के प्रिंसिपल्स से क्वेश्चन है, ये भाषा के सिद्धांत। तो भाषा के सिद्धांतों या भाषा की विशेषताएं अगर मैं कहूं तो भाषा की विशेषताओं में आता है कि भाषा नियमों का पालन करती है, रूल गवर्न सिस्टम है एक, लेकिन यादृच्छिक का मतलब ये नहीं है। तो ये अपने आप में सही है फर्स्ट ऑप्शन, लेकिन इसके बारे में सही नहीं है जो पूछा गया है क्वेश्चन में। तो जो पूछा गया है क्वेश्चन में उसी को दिन रात समझ करके, बिल्कुल अंतिम बात वही है, जो पूछा है उसका जवाब देना है, अपनी मर्जी से नहीं कुछ भी जवाब दे देना। अंतर्निहित संबंध है नहीं, अंतर्निहित संबंध नहीं होता है, उसको यादृच्छिक कहते हैं। ठोस कारण नहीं है, उसको यादृच्छिक कहते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन वैसे गलत हो गए, बचता क्या है अपने पास, यही बचता है, है ना। तो कमल कमल लिख रहे हैं आप, अब वो कमल को अगर समल लिख देते, मतलब उस कमल का नाम समल कर देते, मेरा नाम कुछ और रख देते घर वाले, क्या फर्क पड़ता है, कोई इंटरनल मीनिंग थोड़ी है उस चीज का।